ऐसलोम लेकूं वीवर्स आज मैं सिस्टर किचं में आपके साथ सेद्रा मोहिन आज मैं आपके साथ जो है वो चीज ओमलेट की रैस्पी शेयर करूँगी जो बहुत ही सिंपल और इजी है बहुत ही टेस्टी और यमी बनता है इंग्रिडियन्स भी बहुत काम है और इसका जो इसको क्रॉश करके रख दिया है यह प्यास क्यूप्स में काट १ार से रख लिया है नमक और यह मिर्च हो Как अपने रिखा से यह तيرة लिख अ कलिया दिये-AND अमक जालेंगे हुझ्टब कर दा बनाना है तो यह मैंने दो अदर अंडे लिए इनको जो है वो मैं आप यह जरूर ट्राइ कीजिए का बहुत मज़े के बनता है यह ओमलेट एक ही जैसा ओमलेट खा खा के जो है वह हम टेस्ट तंग आ जाते हैं तो यह जोरा न्यू रेस्पी है इसके अंदर जो है वह मैंने यह प्यास जट पर्च से तयार होने वाला है यह ओमलेट इकुटी भी मिर्च और हज़र जरूरत नमक बस इसको हमने डाल के अच्छे से जो है वह हमने मिक्स कर लेना है दस मिनट में हमारा यह ओमलेट तयार हो जाएगा और इसको आप प्राठो के साफ़ करोगे तो बहुत मज़े के यह थे लगता है तो अब यह देखिए मैं अच्छे से मिक्स कर लिया है इसमें अब मैं इसको जो है वो पैन में जो है वह इसको पकाऊंगी कि रव्यूमे तोड़ा सा ओल लाइट करेंगे और पीरे पैन के अच्छे से तहला देना है इस तरीके से अब मैं अमलेट डालूंगी और थोड़ा सा जो एवह मैं जब चीज इसके अंदर रख दूंगी तो फिर इसके बाढ़ डालूंगी यह हमने बहुत लोग फ्लेम पर पकाना है इसको ताकि अच्छे से पख जाए इस बाद के रहों में जुआ यहे जो है भूर रखना कोशे करें इसे जो हूर अधा अधा जो है वो फग्या विस्ते उपर जो है इस तरीके से जो है चीज रखूंगी अंदर बहने रखनी ए और उपर से भी इसके जो है वो मैं गार्निश करूंगी ताके जब हम ये इसको तोडेंगे अमलेट को बीच में से तो महारी चीज जो है वो अच्छे से सकी जो अब इस तरीके से मैं इसके ओपर अंडे को जो है वो मैं फैला दूंगी इस ओमलेट को जो है वह आपने इस तरीके से पहला देना है और इसको लो फ्लेम पर ही रखेगा अब मैं इसकी जो है वो साइड चेंज करें यह अंदर से तो हमारा ओमलेट सारा पक गया है बस इसको अब हमने हलका सा जो है वो कलर चैंज इसका थोड़ा सा करना है गोल्डन गोल्डन और उपर से जो है वो मैं इसके इसको हमने जो है वो चैक करते रहना है ताकि जादा डार कलर ना हो जाए जो मैंने इसकी साइड चेंज की थी तो अब मैं इसको जो है वो इसकी साइड जो है वो चेंज करूंगी फिर से इसकी साइड इस तरीके से चेंज करके एक साइड से तो जो है वो मेरा ओमलेट रेडी हो गया अब इसके उपर जो है वो है इस तरीके से चीज थोड़ी थोड़ी सी डालूंगे जो हमने इस तरीके से उपर से इसके थला देनी है और इसको मैंने अभी लोग रखा हुआ है ताके जो है ये मेरा अमलेट जले न और समय 1 मिनट के लिए जो है वो मैं अब ढ़न दोंगी वैसे जो है वो एक मिनट के लिए जो है बसी थाउट कर रहे हूं कीजी ओमलेट मेरा रड़ी हो गया है और बहुत ही मज़ेदार सा और इसको आप जरूर ट्राइ कीचेगा मेरी रेस्पी को संडे को स्पेशल आप बनाएगा ये अपने हस्बंड को बना के खिलाएगा बच्चों को बना के खिलाएगा और आपको अगरी मेरी रेस्पी सब प खिला करते हैं